नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. amarpur क्षेत्र के तहडी गांव में दिल दहला देने वाली घटना घटित हो गई, जहां पानी से भरे बाल्टी में गिरने से एक वर्षीय मासूम की मौत हो गई। मृतक रवि ठाकुर का छोटा पुत्र बजरंगी कुमार उर्फ गोलू बताया गया। मामले को लेकर मृतक बच्चे की मां कंचन देवी ने बताया कि घर में बाल्टी में पानी भरकर झाड़ू लगाने घर के बाहर चली गई थी। इसी दौरान पुत्र बाल्टी में गिर गया। आनन फानन में पुत्र को लेकर amarpur अस्पताल गई, जहां डॉक्टरों ने पुत्र को देखते ही मृत घोषित कर दिया। वहीं नवजात की मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल देखा गया। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया कि बच्चे का पिता रवि ठाकुर चंडीगढ़ में रहकर मजदूरी करते हैं। इन्हें दो पुत्र था, जिसमें बड़ा पुत्र मनी ठाकुर जबकि छोटा पुत्र गोलू था। घटना के बाद मौजूद ग्रामीण भी हतप्रभ दिख रहे थे। घटना की सूचना मिलते ही amarpur थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक रामाशंकर सिंह तहडी गांव पहुंचकर मृतक मासूम को परिजनों के बयान को कलमबद्ध किया। Banka जिले में Bihar सरकार के विज्ञान व प्रौद्योगिकी मंत्री की सुमित कुमार सिंह के Banka जिले के कई क्षेत्रों का दौरा किया। सर्वप्रथम चना के चोरी करने के आरोप में Barahat थाना क्षेत्र के मोहनपुर में मारे गए संतोष कुमार सिंह के परिवार से मिले तथा परिवार को संतावना दी। इतना ही नहीं, वहीं दूसरी ओर मंदार पर्वत की सैर भी की एवं रोपवे को जल्द से जल्द चालू करने की बात कही। मंत्री सुमित कुमार सिंह ने अपने पिता के मित्र गोपाल सिंह को नमन करते हुए उनके पुत्र कुणाल सिंह से औपचारिक भेंट की, जहां भव्य स्वागत किया गया। सदन में जाकर पत्रकारों से मुखातिब हुए तथा Bihar में सब ठीक ठाक चलने की बात कही एवं जरूरत पड़ने पर सहायता करने की भी बात कही। मंत्री ने इंजीनियरिंग पॉलिटेक्निक कॉलेज के प्रधानाचार्य व पदाधिकारियों एवं शिक्षकों से भी भेंट वार्ता की। गुरुवार को प्रखंड जीविका परियोजना कार्यालय के सभागार में खेसर संकुल के सभी ग्राम संगठन की सक्रिय दीदियों को एक दिवसीय प्रशिक्षण दिया गया, जिसमें शराबबंदी लागू होने के बाद भूखमरी के कगार पर पहुंच चुके एससी एवं एसटी एवं अन्य समुदाय परिवारों के चयन करने की जानकारी दी। प्रशिक्षण क्षेत्रीय समन्वयक ब्रजेश कुमार, रणविजय कुमार, सामुदायिक समन्वयक Chandan कुमार ने दी। प्रशिक्षकों ने परिवार के चयन के लिए निर्धारित मापदंड के आधार पर करने की जानकारी दी। बताया कि शराबबंदी के बाद देशी शराब के कारोबारी खासकर एससी व एसटी परिवारों को आर्थिक संकट झेलनी पड़ रही है, इसलिए वैसे परिवारों को चिन्हित कर रोजगार के लिए प्रेरित करने की अधिक आवश्यकता है। भागलपुर जिले में तेजी से फैल रहे कोरोना संक्रमण के बीच टीकाकरण का कम होना शहरवासियों के लिए खतरा बन सकता है। एक और जहां पिछले रविवार को भी टीका खत्म होने से सैकड़ों लोगों को बिना टीका के लिए वापस होना पड़ा था, जिसको लेकर जिला प्रतिरक्षण पदाधिकारी डॉक्टर मनोज कुमार चौधरी ने बताया, शुक्रवार को स्टॉक नहीं रहने के कारण टीकाकरण बंद रहेगा।
उन्होंने कहा कि वैश्विक महामारी से बचाव को लेकर कोविड 19 का वैश्विक का स्टॉक गुरुवार तक ही था। उन्होंने कहा कि तेईस हजार छह सौ नब्बे वैक्सीन का डोज मिला था, जो समाप्त हो गया है। आने वाले दिनों में वैक्सीन कमी ना हो, इसके लिए हम लोग लगातार प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से संपर्क में हैं। आपूर्ति जल्द हो जाएगी, जिसके बाद वैक्सीनेशन का कार्य फिर से सुचारू रूप से चलाया जाएगा। वहीं भागलपुर जिले में कोरोना के वैक्सीन की समाप्ति होने से लोगों में इसके संक्रमण को लेकर भय का माहौल देखा गया। अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, लेकिन उससे पहले आप सभी से आग्रह है, अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आप हमारा फेसबुक पर न्यूज़ देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लें। तो फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।